डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका makeiteasy के इस प्लेटफॉर्म पे। बच्चों आज का जो क्वेश्चन है बहुत ज़बरदस्त, बहुत शानदार, बहुत अल्टीमेट क्वेश्चन है। देखते हैं क्या है question. The equivalent length of a simple pendulum which gives the same frequency as a compound pendulum is. ये बोल रहा है कि simple pendulum, अगर कोई simple pendulum है, ठीक है, और वो compound pendulum के बराबर सेम के बराबर की Frequency अगर आपको देता है, which gives the same frequency as a compound pendulum, उस केस में उस simple pendulum की equivalent length क्या होनी चाहिए, क्या मतलब है इसका, ठीक है, देखते हैं। देखिए सबसे पहले क्या है, simple pendulum की अगर हम बात करें तो टाइम पीरियड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है two pi under root L upon G, ये आप जानते हैं, ठीक है। यहां से अगर मैं Frequency निकालूं तो वन इसका क्या हो जाएगा, Frequency क्या होती है, it is the reciprocal of time period, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, one upon two pi under root G by L आ जाएगा। वहीं मैं अगर compound pendulum की बात करूं तो टीपी आपका होता है two pi under root, time period होता है two pi under root K G square plus H square upon G H. Clear है? के जी क्या होता है बेटा, के जी क्या होता है, this is the जो इसका सेंटर ऑफ मास है उसका रेडियस ऑफ जायरेशन होता है के जी, ठीक है। सेंटर ऑफ ग्रेविटी सी जी का रेडियस, सी जी का जो है रेडियस ऑफ जायरेशन, ठीक है, या आप सिंपली कहें तो ठीक है। और एच क्या होता है, this is the, ये हिंज पॉइंट से इसकी डिस्टेंस होती है, ठीक है, सीजी की, ठीक है। चले अब आगे देखते हैं क्या होगा काम। यहां पे क्या है बेटा, अगर यहां से हम Frequency निकालें तो it becomes, इसका उल्टा हो जाएगा, one upon two pi under root G H upon K G square plus H square, ठीक है। अब इसने बोला कि अगर Frequency दोनों की सेम है, if the frequency same frequency है दोनों के लिए, दोनों केस में अगर सेम Frequency है तो एल की वैल्यू इसके टर्म्स में क्या होनी चाहिए, मतलब अगर ये Frequency और ये Frequency दोनों के बराबर है तो उस केस में ये जो एल है वो किसके बराबर होना चाहिए यहाँ, ठीक है। तो क्या होगा बेटा, या तो आप Frequency Frequency को कंपेयर करिए, लेकिन आप टाइम पीरियड को भी कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि frequency is the reciprocal of time period. अगर Frequency टाइम पीरियड का रेसिप्रोकल है तो अगर Frequency सेम है तो ऑब्वियस है टाइम पीरियड भी सेम होगा। क्लियर है? तो आप सबसे बेस्ट ये होगा कि यहां से काउंट ना करके यहीं से आप करें कि टाइम पीरियड को इक्विवेलेंट कर दें, यहां से आपको आसानी होगी, क्योंकि टू पाई का टू पाई सेम है, जी का जी सेम रखो, बाकी जो कुछ बच रहा है, बाकी जो कुछ बच रहा है उसको आप ले लो एल की जगह। एल की जगह क्या आ जाएगा, पहले तो इसको देखते थे, ये टू पाई का टू पाई है, ठीक है, जी का हमने जी कर दिया, ठीक है, जी का जी कर दिया, यहां बचा एल और यहां क्या बचा बेटा, यहां बचा K G square plus H square upon H, ये बचा। इसका मतलब है कि यहां पे ये और ये इक्विवेलेंट होने चाहिए, मतलब इसकी अगर मैं वैल्यू निकालूं, इसकी वैल्यू के जी स्क्वायर, अगर मैं K G square plus H square upon H की वैल्यू निकालूं, अगर ये एल के बराबर होता है तो उस केस में कहूंगा कि मैं दोनों के लिए टाइम पीरियड बराबर आएगा। तो इस केस में हम कहेंगे कि जो एल है this becomes equivalent length.
क्लियर है? ये एल आपकी Equivalent length बन जाती है। This L becomes your equivalent length, that's so that the simple pendulum and compound pendulum, uh, the time period for both or the frequency for both becomes equal. Clear है? तो Equivalent length जो आपकी होती है ये होती है K G square plus H square upon H के बराबर, और इस तरह से हम इसको काउंट करते हैं। यहां से अगर आप देखना चाहें तो यहां से भी इसको आप कर सकते हैं। कैसे देखिए, यहां से भी सिमिलर फैशन में हम करेंगे चीजों को। टू वन अपॉन टू पाई का वन अपॉन टू पाई सेम है, और इस जी का हमने ये जी ले लिया है, बाकी का जो कुछ बचा उसको हम इक्वल कर देंगे। क्या बच रहा है भाई? यहाँ बच रहा है एल बच रहा है, यहाँ बच रहा है एच अपॉन के जी स्क्वायर ये, ठीक है। तो मतलब यहाँ क्या बच रहा है एक्चुअली देखा जाए तो वन अपॉन एल बच रहा है ना, यहाँ वन इंटू वन अगर मैं करूँ तो वन अपॉन एल यहाँ बच रहा है। तो यहाँ से देखिए तो one upon L is equal to H upon K G square plus H square by, इन दोनों को तभी तो कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब एल इज इक्वल टू आ जाएगा आपका K G square plus H square upon H, जो कि आपका यहाँ पे भी आया था। क्लियर? तो किसी को भी कंपेयर करें आपको Equivalent length सेम मिलने वाली है, और वो किसके बराबर होती है? Equivalent length is always, अगर किस केस में, अगर simple pendulum और compound pendulum दोनों के लिए अगर टाइम पीरियड या Frequency सेम है तो उस केस में जो equivalent length for the simple pendulum that will become K G square plus G H square upon H, K G square plus H square upon H आपका बन जाता है, और ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो चलिए बच्चों, अगर आपको ये सेशन पसंद आया हो तो सेशन को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much for watching this video.